नमस्कार आप देखरें, Around the World मैं हूँ आपके साथ दिपाली बुलिटन में आज हम बात करेंगे अमेरिका के चुनावी दंगल में हुए Billion Dollars SUE की जिसे Republican Party के Candidate Donald Trump की वाइफ ने कुछ बीडिया संसानों पर किया है बात होगी ऐसी ही कुछ पुराने केसिस की भी आपको दिखाएंगे प्रदानमंदी नरेंद मोदी के लिए क्यों एहम है वियतनाम का दौरा दिखाएंगे पाकस्तान में बलोचिस्तान पर मुद्दे पर बॉकलाई आर्मी और सरकार का रियक्शन भी खबरे और भी होंगी लेकिन सबसे पहले बाद अमेरिका के हाई प्रोफाइल डिफिमेशन केस की जिसमें मरेडियाई ट्रम्प ने ब्रिटिश डियूस पेपर डेली मेल और एक यूएस ब्लॉगर पर एक हजार करोड का मानहानी का दावा ठोका है मिलियन डॉलर्स की पड़ी मिलीनिया पर टिपड़ी मिसिस ट्रम्प को कुछ ना कहना वरना देना पड़ेगा तगड़ा चुर्माना जॉनल्ड ट्रम्प की वाइफ मिलीनिया ट्रम्प ने अपने उपर की गई एक टिपड़ी को लेकर एक हजार करोड के मुआवजी के मांग की है जॉनल्ड ट्रम्प की तीसरी पतनी मिलीनिया ट्रम्प पर की गई ब्रिटेश न्यूस पेपर और एक युएस ब्लॉगर की टिपड़ी एक सो पचास मिलियन डॉलर की पड़ी है दरिसल ब्रिटेश न्यूस पेपर डेली मेल ने अपनी एक रिपोर्ट में लिखा था कि 1990 के दश्षक में मिलीनिया जिस मॉडलिंग एजेंसी के लिए काम करती थी वो एसकॉर्ट सर्विस भी देती थी और न्यूयोग में मिलीनिया ट्रम्प ने पार्ट टाइम एसकॉर्ट सर्विस के लिए भी काम किया था मिलीनिया ट्रम्प के वकील चार्ल्ज हार्डर ने कहा इन प्रतिवादियों ने मिसेस ट्रम्प को लेकर कुछ बयान दिये हैं और वो शत्त प्रतिशत गलत हैं और उनके व्यक्तिगत के साथ-साथ पेशिवर प्रतिश्ठा को भी बुरी तरहे नुकसान पहुंचाने वाली है। तरहे साल की मिलीनिया ट्रॉप मूल ग्रूप से स्लोवानिया की रहने वाली है। 1990 के दर्शक में मौडलिक के लिए मिलीनिया स्लोवानिया से अमेरिका आ गई। अमेरिका आ कर ही उनकी मुलाकात डॉनल्ड ट्रॉंक से हुई। 2005 में इन दोनों की शादी हो गई और उनका एक बेटा भी है। यूएस ब्लॉगर टार्पले ने तो यहां तक लिखा था कि मिलीनिया अपने अतीत के उजागर होने से डड़ती है। जबकि डेली मेल की एक वेबसाइट ने स्लोवानियन मैगजीन का हवाला देते हुए, मिलीनिया के लिए ये बात कही थी। मिलीनिया च्रॉंप के वकील ने ये भी कहा है कि दोनों ही मीडियम्स के जर्ये मिलीनिया की इमिज को नुकसान पहुँचाया गया है। यूँ तो मिलीनिया च्रॉंप को लेकर पहले भी चुनावों के दोरान तरहे तरहे की कॉंट्रिवर्सीज हो चुकी हैं। लेकिन इस वार मामला डेफिमेशन केस तक पहुँच कया है। इंटिनाशनल टेस्क इंडिया च्वडिकोस सेविन। तो अकेली मिलेनिया ट्रॉंप ही नहीं जिन्होंने किसी न्यूस्वेपर या फिर मीडिया पर मानहानी को लेकर करोडों का दावा ठोका हो। इसे पहले भी कई सेलेब्रिटीस इस तरह के दावे मीडिया पर ठोक चुके हैं। ब्रिटिश न्यूस्वेपर सन पर कैमरन डियाज ने ऐसा ही मुकदमा ठोका था जब उनके और शेन निकरसन के अफेर को लेकर एक पिक्चर चापी गई थी। इस आर्टिकल की वज़े से दोनों के रिष्टे खराब हुए थी। रॉबन विल्मसन ने भी मानहानी का दावा अपने लुक अलाइक पर ठोका था जो कई चैरिटी इवेंट्स में रॉबन विल्यमस बन चुका था और इससे विल्यमस के चवी को खासा नुकसान हुआ था। प्रिट्रोस कीरा नाइटिले ने भी ब्रिटिश डियूस पेपर डेली मेल पर मानहानी का मुकादमा ठोका था जो एक लेख को लेकर था जिसमें कहा गया था कि उन्हें इटिंग डिसॉर्डर है। इस दावे के बदले उन्हें हजारों डॉलर्स का मुआफजा मिला था। प्लास्टिक सर्जन रिनेटो कैलिब्रिया ने भी यूएस के एक मैगजीन पर मानहानी का दावा किया था और उन्होंने ये केस जीता। डेविट वैखम ने भी एक मैगजीन पर मानहानी का दावा किया था। हालाकि वैखम ने ये केस हार गए थे। प्रधानमती नरे मोदी का व्यतनाम के हनोई रियापोर्ट पर शांदा स्वागत हुआ चीन पहुशने से पहले प्या मोदी का व्यतनाम दौरा कई मायनों में खास माना जा रहा है मोदी सरकार की Act East Policy का हिस्सा है दक्षन चीन सागर पर अधिकार को लेकर व्यतनाम और चीन के वीच तनाव के हालाद है चीन को संदेश देने के साथ साथ व्यतनाम और भारत की बीच ब्रमोस, मिसाय समेथ कई एहम समझोती हो सकते हैं प्यमोदी 4 और 5 सप्टंबर को चीन के हैंग जोव में होने वाले G20 शिकर समेलर में हिस्सा लेंगे वहीं आपको ये भी बता दें कि 15 साल बाद किसी भारतिय प्रधान मंत्री का ये व्यतनाम दौरा है इससे पहले पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाचपी 2001 पे व्यतनाम गए थी प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी पिछले 15 सालों से व्यतनाम पहुँचने वाले प्रधान मंत्री है लेकिन उनका ये दौरा महस इसलिए खास नहीं बलकि इसलिए भी खास है क्योंकि चीन पहुँचने से पहले मोदी के व्यतनाम को लेकर डेस्टिनेशन के तौर पर चुना है ये दौरा ऐसे वक्त में हुआ जब व्यतनाम और चीन के रिष्टों का भुरा दौर चल रहा है चीन जाने से पहले प्रधानमंत्री का व्यतनाम जाना चीन के लिए अपने आप में एक संदेश है क्योंकि साउथ चाइना सी के मुद्दे पर दोनों दिशों के बीच पहले से ही विवाद के स्थिति बनी हुई है इसी बीच हो रहा प्रधानमंत्री का दौरा अपने आप में एहम है इस यातरा के दौरान व्यतनाम की सेना को चार पेट्रोल बोर्ट्स की सप्लाई का करार हो सकता है अक्टूबर 2014 में राष्ट्रपती प्रडम मुखरजी ने 100 मिलियन डॉलर की मदद करने का आश्वासन दिया था यह उसका विस्तार होगा व्यतनाम दौरे पर आतनकवाद की फंडिंग पर अंकुष और काले धन के सुरक्षित ठिकानों पर कारवाई की ठोस उपायों का मुद्ध उठाय जाएगा दौपक्षे यातरा के दौरान शेक्तर में नई परियोजनाओं की घोशना हो सकती है दोनों देश के बीच एकनॉमिक एलावा इस्पेस सेक्टर और हाइड्रो कार्बन ब्लॉक में इन्वेस्टमेंट जैसे मुद्धो पर बाच्चीत आगे बढ़ सकती है क्रूड ओयल प्रोजेट को लेकर कई करार हो सकते हैं बता दें कि यहाँ ONGC लंबे समय से काम कर रही है चीन की नजर प्रधानमत्री नरेंद मोदी के वियतनाम दौरे पर है और इसकी बज़य है वियतनाम से साउथ चैना सी को लेकर चीन से विवाद चल रहा है और माना जा रहा है कि अमेरिका, जापान और भारत के साथ मिलकर वियतनाम इस मुद्धे पर चीन को घेरना चाहता है जबकि चीन भारत को कई बार ये संकेत दे चुका है कि वो साउथ चैना सी पर चीन के रुका समर्थन करे प्रधान मंत्री नरेंद मोदी से पहले साल 2001 में ततकाली पीम अटल बिहारी वाजपे वियतनाम गए थे लेकिन इस बार के दोरे की चाइमिंग अपने आप में एहम है योकि वियतनाम के बाद प्रधान मंत्री नरेंद मोदी चीन के हांजो में G20 देशों के सालाना शुकर सम्मिलन में हिस्सा लेने जाएंगे इंटरनेशनल डेस्क इंडिया 24-7 तो पाकिस्तान के दो शेहर पेशावर और मरदान में शुकरवार को आतंकी हमले हुए इनमें 18 लोगों की मौत हो गए थी जबकि 57 से जादा लोग जखमी हो गए सबसे पहले पेशावर में सुबह करीब 6 बचे हमला हुआ यहां चार सुसाइट बॉमबर से वारसाक के क्रिशियन कॉलोनी को निशाना बनाया जवाबी कारवाई में सुरक्षा बलो ने चार आतंकीों को मार गिराया एक शक्स के मारे जाने के खबर है जबकि 5 लोग जखमी हुए है में मरदान शहर में दो बम धबांकों में 13 लोगों की मौत हो गई है और 52 लोग जखमी हुए है दोनों हमलों की जिम्मेदारी आतंकी संगटन जमातुल अरहरार ले ली है पेशावर में बड़ा हमला हुआ जो होने वाला था लेकिन टला पेशावर में अलटनेस की वज़े से बड़ा हमला टल गया 400 साइट बॉम्बस को मार गिराया गया और अब बात करते हैं पाकिस्तान के उस मुद्दे की जो इस खदर गरमाया हुआ है कि उसकी आज 18 दिन बाद भी कम नहीं हो रही प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने बलुचिस्तान और गिलकिर बलुचिस्तान की मुद्दे पर 15 अगस को जो बयान दिया था उसे पाकिस्तान आज तक बौकलाया हुआ है इतने दिनों से चुप बैठे पाकिस्तान आर्मी के चीफ जनरल राहिल शरीफ ने भी बलुचिस्तान को लेकर मोदी पनिशाना साधा है पाकिस्तान भारती प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के सोतंतरता दिवस पर दिये बयान को भूल नहीं पा रहा है पाकिस्तान में अब आर्मी चीफ जर्णल राहिल शरीफ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के 15 अगस्त वाले बयान पर प्रतिक्रिया दे रहे थे गिल्गित में गुरुवार को चीन पाकिस्तान कॉरिडोर देखने आये राहिल शरीफ ने भारती ये प्रधानमंत्री के बयान पर रियाक्ट करते हुए कहा हम अपने दुश्मान और उसकी चालों को अच्छी तरह समझते हैं और इनसे निपटने के लिए तैयार है चुकि भारत गिल्गित बाल्टिस्तान में बन रहे चीन पाकिस्तान एकॉनमिक कॉरिडोर का विरोध करता रहा है इसलिए पाकिस्तान इस कॉरिडोर के बनने को अपनी प्रतिष्ठा का प्रशन बना चुका है राहिल शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान की सरहदें पूरी तरह महफूज हैं और देश सही दिशा में बढ़ रहा है पिछले कुछ वक्त से पाकिस्तान उकुपाइट कश्मीर के इस इलाके में विरोत प्रदर्शनों का दौर चल लहा है इस जगह के लोग पाकिस्तान आर्मी के जुल्मों की बात कर रहे हैं और राहिल शरीफ ने यहां के लोगों को भरोसा दिलाये कि पाकिस्तान की आर्मी को अपनी ही आर्मी समझना चाहिए राहिल शरीफ के बयान के बाद कई बलोश निताओं ने कहा है कि पाकिस्तान आर्मी के ओर से आया ये जवाब कहता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कुछ कहा था उसका सही मेसेज पाकिस्तान में गया है इसलिए पाकिस्तान आर्मी के चीफ राहिल शरीफ इस तरह की बात कर रहे हैं वौकलाए हुए पाकिस्तान का बार बार चीन का जिक्र करना भी उसके डिकते हुए आत्मविश्वास को दिखा रहा है इंटरनेशनल डेस्क इंडिया 24-7 बलोचिस्तान के आजादी का समर्थन करने बाले बलोच नेता बरमधाग बुक्ती से चड़े पाकिस्तान ने अब उनकी गिरफतारी के लिए कोशिशे तेज़ कर दी है पाकिस्तान ने बलोच नेता ब्रम्धाग बुक्ती के खलाफ इंटरपोल के जरिये रेट कॉर्णर नोटिस जारी करवाने की पूरी तैयारी में है फिलहाल बुक्ती सुर्जलेंड में रहते हैं ब्रम्धाग तब सुर्ख्यों में आ गए थे जब उन्होंने भारतिय प्रधानमंत्री मोधी के स्वतनत्रा दिवस पर बलोचिस्तान पर दिये गए बयान की तारिप की थी इस बयान में पीम ने बलोचिस्तान, पीयोके, गिलकेट बालस्टतान में मानव धिकार, उलंगन का मुद्धा उठाया था पाकिस्तान ने इस बयान के अलोचना करते हुए इसे पाकिस्तान के आंतरिंग कमामले में हसक्षिप की कोशिश कहा था लेकिन बलुच Eastान के आजादी समर्थख नेताओं ने इस पर πीम को शुक्रिया कहते हुए बांगलादेश की तर्च पर बलुच Eastान की आजादी की बात कही थी पाकिस्तान के इस कोशिश की बाद बलोच लीडर्स ने भी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए पाक को आदंग की फैक्टरी कहा है पहले तो इसको सोचना चाहिए कि क्या वो दूद से धुला हुआ है जो उसके पास टेरिरिजम की फैक्टरी है जितने भी टेरिरिजम एक्टर हैं जितने भी लोग हैं वो वहीं पे हैं पाकिस्तान में हैं Interpol is a credible organization and Interpol should put the names of Chief of Army Staff Raheel Sharif, Prime Minister Nawaz Sharif, DJISI's name and Rangers and FC, heads of FC's name because these are the war criminals and traffickers that live in Pakistan and travel abroad, they should be put on the list and they should be arrested whenever they leave Pakistan रियास्ते पाकिस्तान का बरामदा बुक्टी के खिलाफ रेड वारंट निकालना पाकिस्तान के अंदर की बेचेनी बुकलाहट को जाहर करता है कि बरुच्तान के अंदर जो लोग हैं वो खास्तों पर जो रियास्त के साथ जुड़े हुए थे उनके अंदर एक अजीब सी बेचेनी पहली हुई है और वो लोग भी मुसलसल रियास्ते पाकिस्तान को ये बता रहे हैं कि वो अभी इनस्क्यो फील कर रहे हैं